हलो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे दोस्तों असके इस वीडियो में मैं आपको Adobe After Effects का motion tracking के बारे में बताने वाला हूँ तो किस तरह से हम अपनी वीडियो footage को ट्रैक कर सकते हैं scene को ट्रैक कर सकते हैं motion ट्रैक कर सकते हैं Adobe After Effects में और उस ट्रैक के जगह पर हम कुछ भी object हुआ या फिर टेक्स हुआ तो बहुत सारा चीज़ यह tracking जो है बहुत ही useful है और आप अगर Adobe After Effects पर एडिट कर रहे हैं या फिर सीख रहे हैं तो आपको यह चीज़ जानना जरूर देए कि यह बहुत ही यूजफुल चीज़ है जिससे आपको आगे के वीडियो एडिटिंग में बहुत हेल्फुल होगी तो इस वीडियो को जरूर देजिए आपका कोई भी सवाल यह सुझाब है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरूर किजिए तो चलिए हम चलते हैं अपने पेसी के और वहां पूरा इंफ्रमेशन आपको मैं देने वाला हूं किस तरह से हम मोशन ट्रैकिंग करते हैं अपने वीडियो फूटेज को और उस पर हम क्या क्या कर सकते हैं तो भाई लोग अभी हम अपने अप्रफिक्ट में आगे हैं अपने कंप्योटर पर तो यह एक अपरेट में एक मोशन ट्रैकिंग अदूसरा है काम्रा ट्रेक तो यहां अगर आपॉप्षिन में देखेंगे तो यह हम। तो हज घ्रक है और ट्रैक मोशन है तो आज यहां मैं आपको मोशन ट्रैकिंग का बारे में बता रहा हूँ तो सब्पहले हम अपने वीडियो फूटेज को लियाँ अजुरा करके यहां ड्रॉप कर देंगे तो यह मारा composition एक बन जाएगा तो यहां पर जो है यह मेरा footage है और क्योंकि इसमें जो है camera का movement है तो यहां जो है आपको बताने में या समझाने में मुझे आसानी होगी कि किस तरह से जो है हमको camera track जो है वो करना है जो है motion track जो है करना है और इससे हम जो क्या कर सकते हैं तो सबसे पहले जो है हम जहां से हमारा camera movement होता है उस footage को ले दे हैं क्योंकि ज्यादा लंबा लेने के जरूरत नहीं है आपको स्रिप समझाना है tracking के बारे में तो यहां से camera जो हो रहा है तो चलिए यहां से जो है इस footage को लेते हैं और जो एक्ट्रा पार्ट है उसको हम split कर देते हैं नहीं भी करेंगे तो चलिए मगर मैं control shift ती दबा के जो है इसको split कर देता हूं और नीचे वाला layer को जो है डिलेट कर देते हैं इसके बाद में हमारा जो है यहां से camera movement चालो है तो ठीक अब यहां से हम अपने keyboard पर interest करेंगे और यहां से हम इसको trim to work area तो यह हमारा composition इतना है अब दोस्तों यहां पर यह हमारा video footage है इसको हम select करने के बाद में अपने mouse पे हम click करेंगे right click तो यहां पर आपको जह है track motion का option मिल जाएगा या फिर या फिर आब आप इस तरह right side के panel में अगर देखें इस तरह का option आ रहा है तो यहां track track motion यहाँ से सिलेक्स कर सकते हैं या फिर अपनी विडियो लेयर को जो है अपने माऊस पर राइट क्लिक करके जो है यहाँ पर भी जो है आप track motion सिलेक कर सकते है तो जो जैसे करें करेंगे मतलब जो भी option जिस तरह से भी आप करना चाहेंगे तो आपका track तो हमको जो है यहां पर अब सुचना यह है कि हम सिंगल फ्रेम जो है लेंगे तो इसमें जो है यहां आप देखेंगे तो इस बॉक्स में जब हम ट्रैक मॉशन कर रहे हैं तो यहां पर तीन बॉक्स आपको नजर आ लहा है एक है सिफ फिलाल जो है सिफ पोजिशन पर यहіш फीक्स यहांनि के राइट किलिक है तो अगर हम पोजिशन किसी चीज का पोजिशन ही च्रैक करना है तो हम इसको सिंगल पॉइंट से कर सकते हैं या फिर हम को चाहिए कि मान लीजे कि कोई एक बैनर है या कोई फ्रेम है जिसको हमको ट्रैक करना है अब मान लीजे कि यह वाल है ठीक है इस वाल को ट्रैक करना है हमको और इस जगह में हमको कोई बैनर वगरा लगना है तो तब जो है हम रोटेशन की स्केल वगरा जो है हम पोजिशन र हमारा जो है Tracking होता है और इससे हम क्या कर सकते हैं तो यहां से जो है इसको पकड़ के आप छोटा बड़ा जो है कर सकते हैं तो यह भी है एक हम detर कर सकते हैं और जो center में आप को यह Sé тер trading टो यहां पर जो है हमको हमारा माउस का साथ ले लेना है तो उसके घुआ मैं यहां देख लिए इस तरह से अगर क्लिक करके आप इसको मॉब करेंगे तो यहां थोड़ा जूम हो गया आपको जो इस तरह से नजर आएगा तो आपको जो है सबसे पहले स्लेक करना है अपने ट्रैक का पॉइंट तो हमेशा जो है आप स्लेक कीजे ऐसा कोई पॉइंट झो थोड़ा डार्क हो तो तो या फिर कोई हैफिन को हम ट्रैक कर सकते हैं तो मैं इसको ठ्रैक करता हूँ और यहां पर प् millones de rental कर लिया है То यह जो box है तो यह जो area है इसको जो है track करेगा और ये इसका center point है ठीए तो अब यहां से यहां नीचे आपको जो है कुछ और option नजर आएगा तो यहां जो है आप frame by frame click करते हुए जो है अपने track को देख सकते हैं कि कहीं आपका track जो है वो mismatch तो नहीं हो रहा है तो अगर mismatch होता है तो तब जो है आप यहां से इसको पगड़ के जो है adjust कर सकते हैं या फिर यहां पर right play है और left play है अगर आपको forward यानि कि आगे के तरफ अगर आपको track करना है तो इसको right play forward में जो करेंगे तो यह automatic जो है आपका tracking कर लेगा motion track कर लेगा उस point को तो यहां जो है थोड़ा tracking अपना mismatch दिखा रहा है तो हम इसको correct कर सकते हैं अगर किसी वज़े से अगर हमारा track अगर match नहीं हो रहा है तो इसको हम correct कर सकते हैं तो हम अपने mouse के scroll button है उसको हम slide करके zoom कर सकते हैं हां लेख यह जो है हमारा पॉइंट है जो इसको center में होना चाहिए नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको पकड़के इसको center में दे सकते हैं है तो यहांपर जो है थोड़ा सब यह आ रहा है कि जब हम इसको यह पकड़के सेट कर रहे हैं तो यह जो है center में दिखा रहा है यानि कि ये ठीक है इसमें आपका जो tracking है correct होआ है तो हमारा फिलाल ये पोजिशन जो है इसका जो जाना है यहां से new select करेंगे और new के बाद यहां से जाएंगे हम नल तो हमारा जो है एक नल क्रेट हो गया है ठीक है अब हमको क्या करना है यहां से your edit target का option आगा यहां पर click करना है और यहां पर जो हमारा नजर आएंगे तो आपको जो null रहेगा आपको उसी को जो है select कर लेना है और उसके बाद में ok पे click कर देना है तो हमारा जो है edit target में null one जो है ये select हो गया है अब यहां से जो है हम apply पे click करेंगे तो यहां पर जो है x and y selected है अगर नहीं है तो देख लीजेगा आपको जो है x and y पे रहना है और इसको जो है ok कर देंगे तो यहां पर जो है हमारा जो track point मना था वो null जो है null पे सारा data जो है transfer हो गया है अब यहां पर अगर मैं अपने video के slide को करूँ तो आप देख सकते हैं कि उस position को जो है हमारा null जो यह null जो है यह किस तरह से match कर रहा है ठीक है तो यह हमारा track point बन चुगा है अब हम इस जगहा पर जो है कुछ भी चीज कुछ image हो या कुछ भी चीज अगर हम कुछ लगाना च जाते हैं तो हम उसको कैसे लगा सकते हैं तो चलिए मैं कोई एक image जो है ले लेता हूं तो यहां पर हम double click कर लेते हैं और यहां से कोई image एक ले लेते हैं तो तो मैं यह transparent जो ट्री है इसका एक png image ले देता हूं और इसको पकड़ के जो है हम ड्रैक करके यहां drop कर देते हैं ठीक है अब इसको keyboard पे s प्रेस करेंगे तो scale आ जाएगा और इसको मान लेजे कि हम यहां पर set करते हैं इस तरह से तो हमने जो अपना ट्री है उसको इस position में set कर दिया है अब हम अगर इसको यह करें तो देखिए जो अपना जो transparent ट्री है वो जो है इसको follow नहीं कर रहा है तो अब हम क्या करेंगे tree में यह वाला option आपको नजर आरहा है यहां पर इसको पकड़ के आप यहां से लेके Null पर छोड़ सकते हैं ड्रैक करके छोड़ सकते हैं या फिर या फिर जैसे हैए यह यह बैक को यह matterson आ रहा है तो नट में थो इसको क्लिक करने के बाहाद हम जो है इसको track जो है नलग को select कर देंगे तो इससे यह ओगा को कि कि जो आपका tree का position है हो नल को follow करेगा तो अब यहां से हम अगर देखें ला को फोलो कर रहा है यानि कि उस जगा पस हमारा tree position你 has set हो चुका है तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि हमारा जो एक हमने जो एक transparent tree जो है set किया था वो यहां set हो चुका है इसके बाद हम यहां चाहें तो कोई text वगएरा भी जो है लिख सकते हैं text को अगर कुछ follow करना है text तो वह भी हम कर सकते हैं तो चलिए मैं कोई text जो है यहां लिख लेता हूँ तो यह हमारा text है तो अब text को हम क्या करेंगे अब text का जो position है या तो हम यहां none है यहां से हम जो है null को click कर सकते हैं या फिर यहां से इसको पकड़के हम null को follow कर सकते हैं अब हम इस text को थोड़ा सा set कर देती कि कहां रहना चाहिए ठीक हमने इसका जो position set कर दिया अब देखिए हमारा जो text भी है ना वो इसको follow करेगा यानि कि उस null को जो है parent कर दिया है तो इस तरह से जो हमारा text भी जो है वो follow कर रहा है null के position को तो यह है कि हम किस तरह से हम अपना मतलब track motion कर सकते हैं adobe after effect में और इसका बहुत ही ज्यादा यूज होता है आप अगर किसी भी तरह का editing वाकर करते हैं ना तो इसमें बहुत ही ज्यादा यह technique जो ही यूज होता है और बहुत ही काम का चीज है तो इसलिए जो है मैं आप लोगों को इसके बारे में जो है टुटोरिल दे रहा हूं तो यह हमारा हुआ सिर्फ पोजिशन ट्रैक अब हम बात करेंगे कि किस तरह से हम जो है इसका जो scale rotation वगेरा है उसका use हम कैसे कर सकते है ठीग है तो यहां थो यहां फिर से हम अपने video layer को select करेंगे और यहां पर हम track पर आ जाएंगे अब यहां पर जैसे track motion हमने किया था track camera कर सकते हैं ने sorry track motion के फिर से जो है हम यहां click करेंगे अब जो है हम यहां rotation और skill को scale को जब click करेंगे तो यहां जो हमारा track point दो track point बन करेंगे आ रहा है अब हमको जहें दो specific जगान जगा जो है उसको हमको track करना है तो फिर से हम इस वाले point को select करके थोड़ा सा इसको बढ़ा कर देते हैं और यहां से mouse में click करके यहां एक position जो है हम select कर लेते हैं जहां से हमको track करना है तो यहां मैंने select कर दिया और दूसरा position जो है उसको भी हमको select करना है कहीं point करना है जहां हमारा जो है track हो सके तो इसको भी चलिए हम कि यहां कि इस वाले point में select कर देते हैं तो अभी जो है हमारा दो point select हो गया है अब हम इसको जो है है या फिर यहां से forward या backward कर करके हम इसको track कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर जो है हमारा track वो complete नहीं हो पाया है क्योंकि इस position में आने का बाद में यह जो track point है वो मतलब disappear हो गया है तो सही से track हो नहीं पाया है तो इसके लिए मैं क्या कर सकता हूं तो इसके लिए जो है सही point जो है होना चाहिए तो चलिए हम step by step जो है इसको track करते हैं तो यहां तक जो है मैं अपने video frame को रगता हूं यहां से पेपेश करके जो है मैं इसको trim to work area कर देता हूं ठीक है ताकि आपको समझाने में आसानी हो तो यहां पर हमने दो position को track कर लिया है और यह हमारा जो है position scale rotation और scale तीनों को ही track कर रहा है ठीक है अब same process हमको करना है फिर से हम जाएंगे layer में एक new और हमको create करना है एक null object तो इस टाइम जो है null object null 2 होगा है अब यहां से हम edit target पे जाएंगे अब जो है हमारा जो भी tracking data है वो null 2 पे जो है आ जाए अब इसको हम जो है ok करेंगे और यहां से apply पे click करेंगे x and y ok तो यहां पर जो है आप देख लिए कि null पे जो है जितना scale है rotation है और जो position है यह सारा चीज जो है यहां पर track हो गया है यानि कि पूरा data जो है यहां पर आ चुका है अब यहां से हम अगर move करेंगे तो यहां आप देख सकते हैं कि यह जो है हमारा second null है और यह जो है इस तरह से track कर रहा है इस position को और यहां पर जो है rotation scale वगरा सारा चीज जो है यह track करेगा अब दोस्तों हम यहां पर चलिए फिर से कोई image वगरा जो है ले लेते हैं एक image तो यहां में एक image ले ले लेता हूं और इसको drag करके यहां drop कर देता हूं तो यह एक image है तो चलिए इसको जो है थोड़ा सा scale छोटा कर देते हैं अब इस image को जो है मेरे को यहां पर सेट करना है माल लिए कि एक वाल है इसको मुझे बैनर की तरह सेट करना है अब यहां से मैं आर थोड़ा प्रेस करके इसको rotation वगरा दे देता हूं ठीक है तो तो और यह तो कुछ इस तरह से जो है मैंने इस image को सेट कर दिया है अब जो है मैं इसको पैरेंट करूंगा नल टू के साथ यहां से लेके पकड़के यहां जो है नल टू पर मैं ड्रैक करके ड्रॉप कर दूँगा तो यहां आप देख लिए नल टू जो है सिलेक्ट हो गया है अब हम जो है इसको प्ले करते हैं तो यहां आप देख लिए इस तरह से जो है हमारा इमेज जो है इस नल टूप जो ट्रैक पॉइंट है उस पर यह इस तरह से आ रहा है ट्रैक हो रहा है कि यह है मोशन ट्रैकिंग तो इस तरह से आप किसी भी वीडियो फूटेज को मोशन ट्रैकिंग करके वहां कुछ भी आपडिक्ट वगरा टेक्स वगरा इस तरह से कर सकते हैं बहुत सारे इसका जो है यूजपूल है हर वीडियो में जो है अलग अलग तरखा है मगर यह एक तो इसके जरी जो है आप बहुत कुछ कर सकते हैं motion tracking आने वाले टाइम में आपको camera tracking ट्रैक कैमरा जो है उसके बारे में भी मैं आपको information दूँगा तो उसका जो है किस तरह से use किया जा सकता है चोटा चोटा वीडियो मैं आप लोगों दे रहा हूं ताकि जो हाने वाले टाइम में जब मैं कोई बड़ा वीडियो का tutorial दो आपको यह चोटी चोटी चीज जो है समझने की ज़्यादा जरूरत ना पड़े आप जो है इसके बारे में जानते रहे हैं तो पहलोग यह था Adobe After Effects का एक छोटा सा बेसिक टुटोरियल उमिद है कि आज की टुटोरियल आपको पसंद आया होगा पसंद आया तो प्लीज डाइक ही जलते चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हर इंट्रेस्टिंग वीजियो जो मै अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद